बॉलीवुड एक ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ आते ही लोग रातों रात फेमस होकर सबके दिलों में अपनी जगह बना लेते हैं। हालाँकि लंबे समय तक उनका ये स्टारडम दिख नहीं पाता। उन्हीं में से एक है अस्सी के दशक की मशहूर अभिनेत्री अनीता राज। यूँ तो अनीता ने अपने फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया है, लेकिन वह नब्बे के दशक का फेमस गाना आते आते तेरी याद आ गई काफ़ी मशहूर है। इस गाने में अनीता ने संजय दत्त के साथ रोमांच कर सभी का दिल जीत लिया था। दुबली पतली और छरहरी काया की धनी अनीता राज 1980 से लेकर 1990 के दशक तक बॉलीवुड के लोगों के दिल की धड़कन थी। उन्होंने लगभग सभी बड़े अभिनेताओं के साथ काम किया, हालाँकि उनका भी स्टारडम काफ़ी दिनों तक टिक नहीं पाया। आपको बता दें कि अनीता भी उन्हीं एक्ट्रेस में शामिल हैं जो अपनी फिल्मों की अपेक्षा अपनी खूबसूरती और लव अफेयर को लेकर उन दिनों खबरों में रही हैं और शादी होते ही फिल्मी दुनिया से दूर हो गईं। अनीता राज का जन्म 13 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को मुंबई में हुआ था। अनीता फिल्मी बैकग्राउंड से संबंध रखती हैं। अनीता फेमस एक्टर जगदीश राज की बेटी हैं। जगदीश राज वही हैं जिन्होंने 60 से 80 के दशक में फिल्मों में सबसे ज़्यादा इंस्पेक्टर की भूमिका निभाई थी। उन्होंने अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, संजीव कुमार, राजेश खन्ना और कई अन्य सुपरस्टार संग स्क्रीन शेयर किया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अनीता ने अपने पिता से ही प्रेरित होकर फिल्मों में कदम रखा था। इसके बाद डायरेक्टर ऋषिकेश मुखर्जी ने अपनी फिल्म अच्छा बुरा में उन्हें ऑफर दिया। अनीता ने इसी फिल्म से अपना बॉलीवुड डेब्यू किया। हालाँकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अनीता की डेब्यू फिल्म प्रेम गीत था। यह फिल्म साल उन्नीस सौ बयासी में रिलीज़ हुई थी। इसके रिलीज़ होते ही अनीता रातों रात स्टार बन गई थी। श्रीदेवी के साथ होती थी टक्कर। अपने फिल्मी सफ़र के बाद अनीता राज ने उन्नीस सौ तिरानवे में आशिकी से टेलीविज़न पर डेब्यू किया। बाद में वो कई पॉपुलर टीवी शोज़ में दिखाई दी, जिनमें ईना मीना डीगा, तुम्हारी पाखी, चौबीस, एक था राजा एक थी रानी, छोटी सरदारनी और माया जैसी हिट शो शामिल हैं। अपने करियर में सफलता के दौरान ही अनीता ने फिल्म निर्देशक सुनील हिंगोरानी से शादी की। अनीता और सुनील का एक बेटा है जिसका नाम शिवम है। बहुत कम लोग जानते हैं कि अनीता राज मशहूर बॉलीवुड एक्टर जगदीप राज खुराना की बेटी हैं। आपको जगदीप राज उस अभिनेता के रूप में याद होंगे जिन्होंने गुजरे जमाने की फिल्मों में पुलिस की भूमिका निभाई थी। पिता के नाम दर्ज है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड। दरअसल जगदीप राज के नाम सबसे ज़्यादा टाइप कास्ट एक्टर होने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है, क्योंकि उन्होंने 144 फिल्मों में पुलिस इंस्पेक्टर की भूमिका निभाई थी। उन्नीस सौ इक्यासी में अपनी पहली फिल्म प्रेम गीत से अनीता राज रातों रात स्टार बन गई। उन्होंने एक बीमार लड़की की भूमिका निभाई है जिसे कवि में अपना प्यार मिलता है। कवि का किरदार राज बब्बर ने निभाया था। अनीता ने ज़्यादातर फिल्में दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता धर्मेंद्र के साथ की है। फैंस को धर्मेंद्र के साथ अनीता की जोड़ी बहुत पसंद थी। अस्सी के दशक में अनीता का जादू सिर चढ़कर लोगों के सिर पर बोल रहा था।
वो अपने करियर के पीक पर थीं। अस्सी के दशक में गजब का क्रेज। उन्नीस सौ चौरासी में अनीता राज ने एक साथ सात फ़िल्मों में काम किया और उन्नीस सौ पचासी में उन्होंने नौ फ़िल्में की। इतना ही नहीं, उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ अट्ठासी में हर साल वो दस फ़िल्मों में काम कर रही थीं। अभिनय के अलावा अनीता के कई और शौक था, जिसमें पढ़ना, फोटोग्राफी, ट्रैवलिंग और इंटरनेट सर्फिंग शामिल है। कभी खुशी कभी गम में युवा करीना कपूर का किरदार निभाने वाली मालविका राज और लोकप्रिय फैशन डिजाइनर सोनाक्षी राज अनीता की भतीजी हैं। अनीता राज फिटनेस फ्रीक हैं और उनके वर्कआउट वीडियो सोशल मीडिया पर लोकप्रिय हैं। उनका मानना है कि अपने शरीर का सम्मान और ख्याल रखने में कभी देर नहीं होती। आपको जानकर यकीन नहीं होगा, अनीता आज भी एक्टिंग की दुनिया में काफ़ी एक्टिव रहती हैं। हालाँकि अब वो पर्दा थोड़ा छोटा हो गया है। फ़िल्मों से राज करने वाली अनीता अब टीवी की दुनिया की फ़ेमस एक्ट्रेस बन गई हैं। अनीता टीवी दुनिया में शो छोटी सरदारनी के लिए फ़ेमस है। इस शो में अनीता ने कुलवंत का रोल प्ले किया है। इसके अलावा अनीता ने चौबीस, तुम्हारी पाखी, एक था राजा एक थी रानी में काम किया। टीवी शोज़ में निभाए उनके किरदार को दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया।